तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं group d, group d के बारे में और group d की जो कुछ पोस्ट है उनके लिए Medical Standard जो है वो चेंज कर दिया गया है, उन सभी के बारे में हम बात करने वाले हैं। पहले Medical Standard क्या था और अब Medical Standard आपका क्या कर दिया है और आपका एग्ज़ाम जो है वो कब तक हो सकता है, इस वीडियो में हम इन सभी चीज़ों पर चर्चा करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, सात अप्रैल को ये जो नोटिस है ये इशू किया गया था और इसके अंदर इन्होंने group d के जो पैरा नंबर हैं ये आप, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से इसको पढ़ लीजिएगा इजीली। हम बात करेंगे Medical Standard के बारे में। Medical Standard जो है जो चेंज हुए हैं, ये आपके Medical Standard हैं, ये देख सकते हैं आप, ये आपके Medical Standard है। और इसके अंदर जो असिस्टेंट वर्कशॉप वाले मैकेनिकल के हैं उनके लिए सी वन Medical Standard कर दिया है। अभी मैं आपको यही बताऊंगा कि C one, A one, A two इसके अंदर क्या क्या आपका आई साइड और क्या क्या आपका होता है वो सब मैं आपको बताऊंगा। एक बार आप इसको देख लीजिएगा कि किस किस पोस्ट के लिए Medical Standard जो है वो चेंज किया गया है या पहले जैसा ही है। असिस्टेंट, असिस्टेंट ब्रिज में आप देखें तो बी वन हो गया है। असिस्टेंट सी एंड डब्ल्यू में देखें तो बी वन है आपका। असिस्टेंट डिप्यूटी स्टो-, स्टोर में सी वन है आपका। असिस्टेंट लोको शेड में आपका बी वन है। असिस्टेंट लोको शेड इलेक्ट्रिकल में आपका बी वन है Medical standard. Assistant operation electrical में आपका बी वन है और पॉइंट्समैन में आपका ए टू है और असिस्टेंट सिग्नल एंड टेलीकॉम में आपका बी वन है और असिस्टेंट ट्रैक मशीन में इंजीनियरिंग में आपका ए थ्री है। Assistant T L and A C में आपका बी वन है और असिस्टेंट टी एल और ए सी में आपका वर्क शॉप में आपका सी वन है इलेक्ट्रिकल के लिए। असिस्टेंट टी आर डी के लिए इलेक्ट्रिकल में आपका बी वन है। उसी प्रकार से आपके असिस्टेंट वर्कर्स में इंजीनियरिंग में सी वन है और असिस्टेंट वर्कर्स वर्कशॉप में आपका इंजीनियरिंग में सी वन है और हॉस्पिटल असिस्टेंट में आपका सी वन है Medical के लिए और ट्रैकमैन के लिए आपका बी वन है। अब आपको ये जानकारी मैं देने वाला हूँ कि बी वन सी वन ये आपका क्या होता है, तो उसके लिए हमें दूसरे नोटिस पर चलना होगा। जो नोटिस ये है, ये आप देख सकते हैं, ये नोटिस जो आया था ये फुल नोटिस है आपका।
अभी ओपन होगा थोड़ी देर में, ये आप देख सकते हैं, ये ये उस टाइम नोटिस आया था जब आपका एग्ज़ाम फिल हुए थे। तो इसके बारे में हम देख सकते हैं कि इसका जो नोटिस है ये आप देख सकते हैं सातवें पेज पर, ये इकसठ पेज का टोटल नोटिफिकेशन है, इकसठ पेज का टोटल नोटिफिकेशन है और सातवें पेज पर आपके Medical Standard इसके अंदर दिए गए हैं, जैसा कि आप इसके अंदर देख सकते हैं। ए टू के लिए आप देख सकते हैं फिजिकल फिट इन रेस्पेक्टिव, ये यहाँ पे दिया हुआ है। और यहाँ पे आपका जो आई साइड है वो six by nine, six by nine without glasses होने चाहिए और नियर विजन आपका point six, point six without glasses होना चाहिए। Must pass test for colour vision, यानी कि आपको कलर ब्लाइंडनेस इसके अंदर नहीं होना चाहिए। नाइट विजन आपका भी ठीक होना चाहिए। ए टू के अंदर ये आपके क्राइटेरिया है। अगर मैं बात करता हूँ ए थ्री की, तो उसके अंदर आपका जो आई साइट का है वो six by nine, six by nine with और विदाउट ग्लासेस, यानी कि ग्लास के साथ भी, यानी कि ए, ए थ्री के अंदर आप चश्मा जो है पहन सकते हैं, लेकिन ए टू के अंदर आप चश्मा नहीं पहन सकते। और इसके अंदर वही है कि आपको कलर ब्लाइंडनेस नहीं होना चाहिए, नाइट विजन आपका होना चाहिए। ऐसा होता है ना कि कुछ लोगों को नाइट में दिखाई नहीं देता है, तो वो सब बीमारी आपकी नहीं होनी चाहिए। अगर मैं बात करता हूँ बी वन की, तो बी वन के अंदर आपका जो नाइट विज़न है वो तो होगा ही, और आपका जो आई साइड का है six by nine, six by twelve, इसके अंदर भी आप चश्मे के साथ और चश्मे के बिना इस डिस्टेंस को अगर देख सकते हैं तो आप इसके लिए फिजिकली फिट माने जाएंगे। जनरली रेलवे में जो है आई साइट का ही ज़्यादा काम है, तो इसलिए इन्होंने सारे जो Medical Standard है वो आई साइट से रिलेटेड ही रखे हैं। पी टू के अंदर आप देख सकते हैं सेम बी वन की तरह ही है इसका भी। और सी वन और सी टू के अंदर आप देख सकते हैं कि अगर किसी की आई साइट ज़्यादा ही वीक है, ज़्यादा वीक का मतलब है कि वो छः मीटर बारह मीटर के डिस्टेंस को छः मीटर से देख पाता है। आपको अगर सिक्स बाई नाइन और सिक्स बाई सिक्स का नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ, ये मीटर के हिसाब से होता है। अगर आपकी आँख सिक्स बाई सिक्स है तो आप सिक्स मीटर का डिस्टेंस जो है सिक्स मीटर से ही देख सकते हैं। इसका मतलब ये है आप यहाँ पे फिट कहलाते हैं। लेकिन अगर आपकी आँख सिक्स बाई नाइन है तो आप नौ जो सिक्स मीटर का डिस्टेंस है आपकी आंखों को लगता है कि वो नौ मीटर पर है, इसलिए वो थोड़ा धुंधला दिखाई देता है। तो इसका मतलब ये है।
अगर सी टू की मैं बात करता हूँ तो इसके अंदर आपका सिक्स बाई ट्वेल्व होना चाहिए विद और विदाउट ग्लासेस, यानी कि आप इसमें भी चश्मा पहन सकते हैं। लेकिन चश्मा ना, अगर मैं बात करूँ चश्मा आप किस फिजिकल स्टैंडर्ड के लिए नहीं पहन सकते हैं तो वो सिर्फ आपका ए टू के लिए आप चश्मा नहीं पहन सकते। बाकी आप किसी भी Medical में A three, B one, C one, C two के अंदर आप चश्मा पहन सकते हैं। आपको मैंने पोस्ट भी बता दी है। ये जो है ये Group d के लिए है आपका, Group d के लिए, क्योंकि इन्होंने फिजिकल स्टैंडर्ड जो है वो चेंज कर दिया है, तो चेंज में ज़्यादा कुछ चेंज नहीं किया गया है। पोस्ट वाइज जो है इन्होंने चेंज कर दिया है, बाकी जो Medical Standard के अंदर की चीज़ें थी वो सेम रखी रखी गई हैं। और अगर मैं बात करता हूँ इसके एग्ज़ाम के बारे में, तो एग्ज़ाम के बारे में अभी कोई भी डेट जो है वो पब्लिश नहीं हुई है, क्योंकि अभी उससे पहले Ntpc का एग्ज़ाम होगा। Ntpc में भी, भी अभी दो से तीन चरण रहते हैं, उसके अंदर अभी सी बी टी टू रहता है और आपका साइको भी है और आपका फिर टाइपिंग भी है। तो ये सब होने के बाद ही शायद आपका Group d का जो है एग्ज़ाम के बारे में सोचा जाए। और इन सभी चीज़ों को होने में तीन मंथ के आसपास का समय आपका लग ही जाएगा, क्योंकि अब धीरे धीरे कैंडिडेट भी कम हो जाएंगे। सी बी टी टू के बाद एक कट ऑफ आएगी, उसमें भी आधे बच्चे यानी कि जो बीस गुना लिए गए हैं उसमें से सिर्फ एक या दो गुना ही रह जाएंगे। टाइपिंग टेस्ट के लिए आपके लिए जो कैंडिडेट हैं वो आठ गुना कैंडिडेट लिए जाएंगे और इसी प्रकार से जिसमें साइको टेस्ट है उसमें भी आठ गुना कैंडिडेट जो है वो लिए जाएंगे। आशा करता हूँ कि आप सब समझ गए होंगे कि Medical Standard क्या था, Medical Standard के क्या फ़ायदे थे और Medical Standard कैसे चेक किया जाता है आई साइड का। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।